Hi Everyone, Welcome to Cooking with Benazir Assalamualaikum आज हम पाए का सूप बना रहे हैं पाए का सूप बहुत ही हल्दी होता है और खास करके ये सर्दियों में पिया जाता है ये सूप highly nutritious है ये bones को strong करता है क्योंकि इसमें calcium भर्पूर है Arthritis और bones की problem में अकसर doctors पाए का सूप recommend करते हैं अगर आप नॉन्वेज है तो अगर आपके घर में कोई बुजर्ग हो जिनने जोड़ों की या हड्डियों की शिकायत हैं तो आप उन्हें भी ये सूप बना कर जरूर पिलाएं और उनकी भी दुआएं लें दुस्तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक तो बनता है तो जरूर मेरे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और अगर आप मेरे रेसिपी इसके बारे में कुछ जानना चाते हैं तो आप मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजे क्यू ओयल में भी बना सकते हैं हम इसमें एक छोटी टुकडी डाल चीनी एक लॉंग और पांच से छे काली मिर्चें डाल देंगे हमने दो लसन की कलियों को इस तरह मोटा कट कर लिया है एक छोटी टुकडी अद्रक को भी इस तरह कट किया है मोटा और दो से तीन चोटे पीस हरी मिर्च के लिए लिए हैं आप हरी मिर्च अपने हिसाब से इजिस्ट करें साथ में हम एक छोटी प्यास भी डालेंगे मोटी मोटी कट करके इन सारी चीज़ों को हमें बस एक मिनिट भुनना है लो फ्लेम पर हमें इसका कलर चेंज करके इसको ब्राउन ब्राउन में करना बस लो फ्लेम पर एक मिनिट खाली सौटे करना है एक मिनिट हो चुकी है हम इसमें एक चुटकी हल्दी पाउडर डाल देंगे अच्छी तरह से तमाम चीज़ों को मिलाएंगे ध्यान रहे हमारी गैस की फ्लेम लो है हाई में करना हमें हमने एक पाया ले लिया है पाय को किस तरह वॉश किया जाता है इसका वीडियो हमने पहले अपलोड किया है हमारी पाय की रेसिपी में आपको स्क्रीन पर आई बटन पर उसका लिंक मिल जाएगा आप उसे क्लिक करेंगे तो आप वो पाय के वीडियो पर जाएंगे जहां पर हमने पूरा सही तरीका बताया है कि आपको किस तरह पाय को साफ करना है हम यह पाया डाल देंगे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे हम इसमें 750 ml पानी डाल देंगे याने की पौना लीटर पानी पाय के सूप को जितना अच्छी तरह हम पकाएंगे लो फ्लेम पर उतना ही सूप अच्छा बनेगा अच्छी तरह से हम एक बार इसे चला लेंगे हमने प्रेशर कुकर का लिट बन कर दिया है पहले हम हाई फ्लेम पर इसे पकाएंगे एक विसल तक बाद में 20-25 मिनिट इसे फ्लेम को लो करके पकाएंगे आपको एक चीज का ख्याल रखना है कि आपको पिल्कुल लो फ्लेम करके पाय के सूप को धीरे धीरे पकाना है तभी वो अच्छी तरह से गलेंगे और उनके तमाम फाइदे हमें मिलेंगे 20-25 मिनिट तक हमने सूप को अच्छी तरह पकाया बाद में हमने फ्लेम को बन किया और इसके प्रेशर को नैच्रिली हम पहले रिलीज होने देंगे बाहर मिकल जाने देंगे उसके बाद हम प्रेशर कूकर को खोलेंगे अच्छी तरह से पाय का सूप बन कर त्यार हुआ है आप देख सकते हैं कि पाय बहुत अच्छी तरह गल गये हैं बस इसी तरह हमें अच्छी तरह से पाय को गलाना है तभी इसके तमाम गुण हमें मिलेंगे सूप में अगर इस तरह से आपके पाय अच्छी तरह गले नहीं हैं आप इने दुबारा प्रेशर कूकर में डाल दें और दुबारा से पका लें जब तक यह अच्छी तरह गल न जाये, पाए के सूप को हम छान देंगे, इन पाए के पीसिस को हम सूप में डाल देंगे और बाकी तमाम चीज़ें हमें नहीं चाहिए, फ्लेम को आउन करके हमने दुबारा से सूप को पकने के लिए रखा है, हमने सूप को दुबारा अच्छी तरह से पकाया है, हमने यहाँ पर एक पाया यूज किया है, इसमें 2 सूप के बोल्स बंकर त्यार होंगे, अगर आपको लगे कि पानी ज्यादा है तो आप थोड़ा बॉयल करके पानी को कम कर लें, या अगर आपको लगे के पानी कम है तो आप थोड़ा और पानी एड़ करके थोड़ा पका लें फ्लेम को लो करके हम इसमें थोड़ा काली मिर्च का पाउडर भी डालेंगे थोड़ा काली मिर्च का पाउडर हम सर्व करते हैं समय डालेंगे हरा धनिया तक्रीबन एक टीस्पून के करीब नीम्बू का रस अच्छी तरह से एक बार मिला लेंगे फ्लेम को बन कर देंगे गर्मा गरम पाए का सूप बिलकुल तैयार है दोस्तों मेरी आपसे एक गुजारेश है कि आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस बेल बटन को भी याद से दबा दें जब आप इस बेल बटन को दबाएंगे तो आपको तीन ओप्शन्स मिलेंगे आपको अल, परस्नलाइज़ और नन आपको औल पर क्लिक करना है अगर आप औल पर क्लिक नहीं करेंगे तो आपको मेरे सारे नोटिफिकेशन्स नहीं मिलेंगे तो ध्यान रहे औल पर क्लिक करना है